Hello and welcome everybody. Second class में आप सभी का स्वागत है। अपन कंटिन्यू कर रहे थे आर ओ ए आर ओ के लिए history के सेशंस और इसी में अपन आगे यूरोपियंस के कंटिन्यू को आगे स्टडी करें। पिछले वीडियो में अपन ने एक एक्रोनिम बात की थी, pigs dig every delicious fruit. ये एक्रोनिम आपको क्या बताती है, किस ऑर्डर में यूरोपियंस इंडिया में आए थे। पी से पोर्चुगीज जो सबसे पहले आए थे 1498 में, और the last one that came were the French जो 1668 में आएंगे। अभी अपन ने इंग्लिश तक देख लिया था, इस वीडियो में अपन बात करेंगे इंग्लिश का पावर कैसे कंसोलिडेट हुआ, उसके बाद डेन्स आएंगे और फिर फाइनली फ्रेंच आएंगे। सबके बीच में कैसे कन्फ्लिक्ट्स होती है यही अपन इस वीडियो में डील करेंगे थ्रू MCQs. तो सबसे पहले अपन बात करते हैं South India में ब्रिटिशर्स अपना अपहोल्ड बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले South India में ही क्यों बढ़ाते हैं, क्योंकि 1565 के बाद जब विजयनगर किंगडम का डिक्लाइन हुआ उसके बाद कोई भी मेजर किंगडम South India में नहीं था, यानी कि यहाँ पर अपना अपहोल्ड, अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाना बहुत ज़्यादा आसान था। इस वजह से ब्रिटिशर्स यहाँ पर अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाने की कोशिश करते हैं। East India Company अपन देखेंगे सक्सेसिवली बंगाल, बॉम्बे एंड मद्रास में धीरे धीरे थ्रू आउट द कंट्री के अलग अलग कोने में सेटअप कर लेगी। सबसे पहले यदि अपन देखेंगे तो 1632 में इन्हें फ्री ट्रेड करने की एक राइट मिलती है गोलकंडा पोर्ट में। सुल्तान ने इन्हें एक नॉमिनल पैसा जो 500 पगोड़ा था, पगोड़ा यदि नॉर्मली बोला जाता है गोल्ड कॉइन के लिए बोला जाता है, इसके बदले में इन्होंने फ्री ट्रेडिंग राइट दे दी थी। फिर ग्रेजुअली अपन पढ़ेंगे कैसे ये एक्सपैंड होते हैं बंगाल में, मद्रास में एंड सो ऑन। अब एक क्वेश्चन डील करते हैं, how did the East India Company EIC come to acquire Bombay? Bombay कैसे एक्वायर हुआ? थ्रू अ ट्रेड एग्रीमेंट गलत है। As a result of military conquest गलत है। Received as a dowry by the King Charles II in 1662, this is the correct statement. Bombay को पोर्चुगीज कॉन्कर कर चुके थे, इनके जो किंग हैं चार्ल्स टू, इन्होंने शादी में दहेज की तरह ब्रिटिशर्स को दिया था, जो लेटर ऑन क्राउन को ट्रांसफर कर दिया गया था। कब दिया गया था? 1662 में दिया गया था। किंग चार्ल्स टू ने दहेज के रूप में पोर्चुगीज किंग ने इंग्लिश को दिया था। फाइनली 1668 में ये क्राउन को ट्रांसफर कर दिया गया था, यानी कि ये ब्रिटेन की कॉलोनी के रूप में ट्रांसफर कर दिया गया था। उसके बाद फाइनली ये फोर्टिफाई कर दिया गया था। यदि अपन ने पिछले वीडियो में भी देखा है, जो मेजर वेस्टर्न सेटलमेंट हुआ है वो किसके अकॉर्डिंग हुआ है? सबसे पहले प्रिफर्ड था सूरत, लेकिन ग्रेजुअली East India Company ने रियलाइज किया कि बॉम्बे एक बेटर पोर्ट है, बेटर सूटेबल है, तो सूरत से वो सारे ट्रांजैक्शन मूव करके बॉम्बे में शिफ्ट कर दिए और बॉम्बे को अपना चीफ ट्रेडिंग सेंटर बना देते हैं इन द वेस्ट कोस्ट। कैसे एक्वायर किया? दहेज से, पोर्चुगीज चार्ल्स टू से।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बात करते हैं, which of the following British East India Company forts, match आपको करना है बेसिकली फोर्ट और उनकी सिटी से। ये क्वेश्चन कई बार आया है बहुत सारे exams में, जरूर ध्यान रखिएगा। पहले जो दो फोर्ट हैं, Fort William and Fort Saint George, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, please do remember both of them, बाकी भूल भी जाओ चलेगा। तो जो फोर्ट विलियम है वो कहाँ पर है, वो है कैलकाटा में, so the A is correct. और फोर्ट सेंट जॉर्ज है मद्रास में, ये भी करेक्ट है। इसके बाद यदि अपन देखें फोर्ट सेंट डेविड जो है वो थंजावुर में है और फोर्ट ग्लॉस्टर जो है वो कड्डलोर में है। ये ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। दो सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको बताया, फोर्ट विलियम कैलकाटा में और फोर्ट सेंट जॉर्ज मद्रास में। ऑप्शन देखते हैं, वन का ए, वन का ए, वन का ए, केवल ए और डी में है। कई बार ऐसा होता है अपन के पास सारे नॉलेज नहीं हो सकते हैं, तो डेफिनेटली अपन सिर्फ एक को देख के बी और सी को एलिमिनेट कर दे कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन देखें फोर्ट सेंट जॉर्ज, उसका है बी, तो ये भी सेम है। अब या तो आंसर ए में होगा या तो डी में होगा, तो थ्री का आंसर है डी, तो तो this is the D is the answer, that is what. कई बार अपने पास ऑप्शंस नहीं पता रहते हैं, सारे ऑप्शंस नहीं पता रहता है, तो भी अपन दो एलिमिनेट करके डेफिनेटली अपन को अटेम्प्ट करना चाहिए, because negative marking one by three है, तो प्रोबेबिलिटी हमें ये बताती है कि यदि अपन क्वेश्चंस को 50 बाई 50 तरीके से एलिमिनेट कर चुके हैं तो हमें वो अटेम्प्ट जरूर करना चाहिए। That is a mathematical advantage we have. Next अपन बात करते हैं with reference to the Magna Carta of the English trade in Bengal. Magna Carta मतलब जो सबसे सर्वर डील उस तरीके से, सो फॉर्मल जो एक पॉइंट ऑफ ऐसा है जिससे चीज़ें बिल्कुल बदल गई, उसको बोला जाता है मैग्ना कार्टा। हालांकि एक लीगल टर्म है लेकिन कॉमन भाषा में इसी तरीके से यूज किया जाता है। कंसिडर द इनकरेक्ट, ध्यान रखिएगा इनकरेक्ट पूछ रहा है statements below. It was led in 1715 by an English mission led by John Serman to the court of Mughal emperor Farrukh Siyar. ये बिल्कुल सही बात है। अब ध्यान रखिएगा एक बात बोल रहा है Magna Carta of English trade in Bengal, यानी कि ऐसा कुछ हुआ होगा जिससे ट्रेड के लिए बहुत बेहतरीन एग्रीमेंट हुआ होगा इंग्लिश East India Company को, और जिसके बाद ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा खुल गई होगी, इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। 1715 में हुआ था, इंग्लिश मर्चेंट सरमैन आए थे, उन्होंने एक फेवर लिया था किससे, मुगल एम्परर फारूक सयार। ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ध्यान रखिएगा। John Serman was successful in securing three famous Farmans, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है British were allowed duty free trade in Bengal without any payment. ऐसे स्टेटमेंट जनरली जब भी आते हैं गलत होते हैं, क्योंकि कुछ ना कुछ पेमेंट जरूर ली जाती है फ्री ट्रेड के लिए। तो इनको बीस तीस हजार कुछ ऐसा पेमेंट रखे होंगे, डेटा एग्जैक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, बट कुछ ना कुछ पेमेंट जरूर रहेगी तब फ्री ट्रेड के लिए मिलेगा। तो ये वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। Madras, Bombay and Calcutta became the nuclei of commercial activities, ये भी सही है। आपसे इनकरेक्ट पूछा है तो आंसर होगा थ्री।
That is how, यानी कि British were allowed duty free treatment in Bengal for just thirty thousand rupees. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। Magna Carta of trade of East India Company कौन इशू किया था? सरमैन जो आए थे वो एक British मर्चेंट थे जो आए थे, किसके पास आए थे? मुगल एम्परर फारूक सयार के टाइम पर आए थे और उन्होंने इसे इशू किया था। एंड फाइनली ये इशू हो जाने के बाद क्या हुआ था, पूरा का पूरा बंगाल में फ्री ट्रेड कर सकते थे East India Company at a very nominal, बस तीस हजार रुपए देके उसके बाद जितना भी East India Company कमाए वो उनका पैसा। This was the basic. Next अपन बात करते हैं डेन्स। तो अभी अपन ने बात करा था pigs dig every delicious fruit, यानी कि डेन्स पर आ चुके हैं। ये कौन से हैं? ये सेकेंड लास्ट यूरोपियंस जो हैं इंडिया में आते हैं। इनफैक्ट ये कब आते हैं? 1620 पर आते हैं, 1620 पर ये इंडिया में आते हैं। इनकी जो कंपनी थी कहाँ बनी थी? डेनिश East India Company 1616 में बनी थी। यदि आप इंडिया में देखोगे तो ये बहुत ही शॉर्ट टाइम के लिए रहे। दो मेजर जगह बस आप ध्यान रख लो इनके बारे में, और कुछ याद नहीं रखना। एक नंबर वन क्या है, तंजोर पर ये बेस्ड थे, एक मेजर लोकेशन, और सबसे बड़ी जो इंपॉर्टेंट लोकेशन है वो सरमपोर है जो बंगाल में सिचुएटेड है। ये दोनों लोकेशन को इन्होंने एक्वायर किया था। बट क्या हुआ, 1755 में एक्वायर हुआ और with in the next 22 years जो डैनिश East India Company थी वो बैंकरप्ट हो गया, उसका दिवाला निकल गया और इस वजह से इन्होंने British के साथ सेटलमेंट करके सब कुछ वाइंड अप कर दिया इंडिया का ऑपरेशन, और इवन सरमपोर को इन्होंने ब्रिटेन को हैंड ओवर कर दिया और ये इंडिया से चलते बने। इनका मेजर ऑपरेशन इंडोनेशिया पर सिचुएटेड है। इंडिया में इनकी हिस्ट्री बहुत लिमिटेड है, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट अब सबसे इंपॉर्टेंट पावर आता है जो अपन बात करते हैं इंग्लैंड के बाद कोई पावर जो ध्यान रखना है वो है फ्रेंच। तो consider the following about the French in India, which of the following is are true statements. French East India Company was formed in 1664 during the reign of King Louis XIV। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। कब फॉर्म हुआ था? 1664 में। ये इंडिया में कब आए थे? 1668 में। लास्ट यूरोपियन पावर्स थे जो इंडिया में आए थे। किसके टेन्योर में फॉर्म हुई थी ये कंपनी? किंग लुइस 14। जरूर ध्यान रखिएगा। First French factory in India was established at Surat in 1668। ये बात भी सही है। आप देखो कोई भी कंपनी हो, चाहे पोर्चुगीज हो चाहे इंग्लिश हो, सारे के सारे कहां पर वेस्ट कोस्ट में सबसे पहले अपना पोर्ट स्टैब्लिश करते हैं और फैक्ट्री स्टैब्लिश करते हैं। इनको वेस्ट कोस्ट में क्यों चाहिए था? क्योंकि जब यूरोप से आएंगे इंडिया तो सबसे पहले कहां लैंड करेंगे? वेस्ट कोस्ट पे ही तो लैंड करेंगे। तो Surat was the most common destination जहां पर लैंडिंग होती है, इस वजह से ये सारे के सारे सूरत को प्रेफर करते हैं। But most of the cases में अपन ने देखा है सूरत नहीं मिलता है। जैसे इंग्लिश में जब कैप्टन हॉकिंस आए थे उन्हें सूरत का ट्रेड नहीं मिला, सबसे पहले कहाँ मिला था? मसूलीपट्टनम मिला था। ऐसा ही कुछ यहाँ पर भी हुआ, बट इन्हें सूरत मिल गया। तो इनका पहला जो फैक्ट्री थी वो कहाँ पे थी? सूरत पर स्टैब्लिश हुई थी। उसके बाद ये आप देखोगे Puducherry became a major bastion for French. ये सारे के सारे स्टेटमेंट्स सही हैं। तो आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ द अबव। ये सारे स्टेटमेंट जरूर ध्यान रखिएगा। फ्रेंच स्टेट सेटलमेंट कहाँ है? पुडुचेरी में। अभी भी आप जाओगे तो पुडुचेरी में आप देखोगे फ्रेंच का अलग आर्किटेक्चर वहां पर क्लियर दिखता है, इसलिए बात सही है। दूसरी बात, सबसे पहली फैक्ट्री सूरत में सेटअप हुई थी और इनको परमिशन कब मिली थी? किंग चार्ल्स, किंग लुइस 14 के समय में। ठीक है, यदि अपन फ्रेंच सेटलमेंट्स की बात करते हैं तो एक और सेटलमेंट जो इंपॉर्टेंट है वो चंदन नगर है, और उसके बाद जो सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट है वो पुडुचेरी। यदि आपको पता होगा पुडुचेरी क्या है आज की डेट में, एक यूनियन टेरिटरी है, लेकिन यूनियन टेरिटरी एक जगह सिचुएटेड नहीं है, इसके चार अलग अलग एनक्लेव हैं। ये है, सबसे पहले है पुडुचेरी खुद, उसके बाद है माहे, फिर है यनम और फिर है कराईकल। ये चारों के चारों पार्ट्स मिलके बनाते हैं यूनियन टेरिटरी ऑफ पुडुचेरी। माहे कहाँ पर है? केरल में सिचुएटेड है, यनम आंध्र में सिचुएटेड है, कराईकल तमिलनाडु में सिचुएटेड है। ये सारे के सारे सेटलमेंट पुडुचेरी के जो हैं ये किन के द्वारा रूल थे? ये फ्रेंच के द्वारा रूल्ड थे। इस वजह से इनका कल्चरल डिस्टिंक्शन है और इसी वजह से आज की डेट में भी इसे यूनियन टेरिटरी की तरह रिकॉग्नाइज किया जाता है। तो यदि आप देखोगे जहां पर सूरत से स्टार्ट किया था वहीं पर बाद में जो फ्रेंच सेटलमेंट्स हैं केवल और केवल मेजरली पुडुचेरी पर बेस्ड थे, कुछ समय तक चंदर नगर में भी बेस्ड थे, वहां से भी लेटर ऑन हट जाते हैं, लेकिन पुडुचेरी में बिल्कुल आखिरी तक बेस्ड रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करते हैं Anglo-French स्ट्रगल। तो बहुत सारी जो यूरोपियन पावर्स हैं आए, दोनों का काम क्या था? एक ही तरफ ट्रेड कर रहे थे, सबकी सब ट्रेडिंग कंपनीज थी, सबका सब क्या काम था? प्रॉफिट कमाना था। तो इस वजह से इनकी आपस में इंडिया में लड़ाई हुई और सबसे ज्यादा जो डिस्टिंक्ट लड़ाई हुई वो इंग्लिश और फ्रेंच East India Company के बीच में हुई। अब यदि अपन देखें क्यों इनको मौका मिला, क्योंकि यहां पर कोई भी सेंट्रल अथॉरिटी इंडिया में नहीं बच रही थी। ऐसा क्यों बोल रहे हैं अपन? क्योंकि इस समय तक मुगल पावर्स का डिक्लाइन क्लियर हो गया था, नॉर्थ इंडिया में कोई मेजर पावर नहीं बचा। सेकेंड यदि अपन देखें South India में मेजर पावर था विजयनगर, वो भी 1565 के बाद उनका भी डिक्लाइन हो गया, यानी कि कोई भी मेजर पावर नहीं बचा। अब नहीं बचा तो कभी भी ट्रेड सेटअप करना है, ट्रेड प्रोलिफरेट करना है तो क्या होगा? सारी की सारी कंपनी एक स्टेबल पॉलिटिकल पावर चाहेंगी और अपना रूल स्टैब्लिश करना चाहेंगी ताकि ये बेनिफिट एक्सट्रैक्ट कर सके। इस वजह से अपना मुनाफा कमाने के लिए ये पॉलिटिकल एडवांटेज कॉन्कर करने लग गई और इसी वजह से इसी राइवलरी में दोनों पावर के बीच में, फ्रेंच और इंग्लिश East India Company के बीच में बहुत सारे युद्ध हुए जो अभी अपन देखेंगे।
तो South India ही क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक बात थी कि फ्रांस अभी अपन आगे जैसे जैसे देखेंगे इन्होंने एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होल्ड बना लिया था पुडुचेरी में, और पुडुचेरी से आसपास जो हैदराबाद रीजन है, कर्नाटक रीजन है, यहाँ पर ये एक डोमिनेंट कंट्रोल बना रहे थे। इनफैक्ट एक पॉइंट ऑफ टाइम में ये East India Company जो ब्रिटिशर की थी उनको भी थ्रेटन कर रहे थे। इस वजह से क्या हुआ, इस वजह से British थ्रेटन होकर इनके साथ कॉन्फ्रंटेशन वॉर पर आ गए। और बाकी यदि आप देखोगे तो South India में एक काइंड ऑफ वैक्यूम था, क्योंकि बाकी तरफ जैसे आप देखोगे मराठास ऑलरेडी प्रेजेंट थे वेस्टर्न इंडिया में महाराष्ट्र के आसपास, और यदि आप बंगाल में देखोगे तो जो अलीवर्दी खान की डायनेस्टी है, जो अपन आगे पढ़ेंगे, मुर्शिद कुली खान, अलीवर्दी खान, सिराजुद्दौला, सारे के सारे लोग स्ट्रॉन्ग लीडर्स थे। यहाँ पर भी East India Company की दाल नहीं गल रही थी। इस वजह से क्या हुआ, यहाँ पर एक चांस मिली कि अपन स्ट्रॉन्ग होल्ड डेवलप कर सकते हैं। इस वजह से फ्रांस और East India Company यहाँ पर एकदम तेजी से लड़ पड़े। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, क्वेश्चन देखते हैं, Carnatic wars were fought between, कौन कौन से दो के बीच में फॉट हुए थे? British और फ्रेंच, इसी को बोला जाता है कर्नाटिक वार। अब यदि अपन देखें तो तीन कर्नाटिक वॉर फॉट हुए थे। अब ध्यान रखिएगा अपन एक ऐसे टॉपिक में एंटर कर रहे हैं जो बहुत ही फैक्चुअल है। अब for the perspective of exam, यदि बहुत सारी चीजें आप शॉर्ट टाइम में याद करने की कोशिश करोगे तो हो सकता है याद ना हो। तो इस वजह से मैंने इस टॉपिक को, जब मैं अपना UPSC का इंटरव्यू और मेंस देता था तो मैं इस टॉपिक को बहुत ही स्लाइड ढंग से कवर आउट करके जाता था ताकि मुझे एग्जाम में फैक्ट्स में कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो this is one chart, मैं जो आपको बोलूँगा इस चार्ट को कम से कम आप एग्जैक्टली याद कर लो, और बाकी इससे बाहर का यदि डेप्थ का आया तो will try to cover, नहीं होता है तो जय भरोसे, क्योंकि this is a very vast topic, अपन एक एक टॉपिक को डेप्थ में नहीं डील कर सकते। सो, जल्दी से देख लेते हैं क्या होता है। फर्स्ट कर्नाटिक वॉर 746 से 48, कैसे याद रख सकते हो? यदि आप सबको याद रहता है battle of Plassey, battle of Plassey का फाउट हुआ था 1757 में। तो इस बैटल ऑफ प्लासी से 11 साल पहले फर्स्ट कर्नाटिक वॉर हुआ था 1746 से 48। उसके बाद जस्ट एक साल बाद अगला वॉर शुरू हो गया 49 से 54, और थर्ड कर्नाटिक वॉर जो है 1756, यानी कि आप देखो इस समय तक battle of Plassey almost start हो चुका था, इनफैक्ट तुरंत ही कंक्लूड हो गया था। तो आप मान सकते हो battle of Plassey third Carnatic war start पहले हुआ, लेकिन third Carnatic war battle of Plassey के बाद तक कंटिन्यू हुआ। तो एक पॉइंट ऑफ रेफरेंस है, याद करना आसान हो जाता है। नेक्स्ट यदि अपन बात करें क्या मेजर रीजंस रहे, तो दोनों फर्स्ट और थर्ड कर्नाटिक वार यूरोपियन जो प्रॉब्लम्स थी यूरोप में उन्हीं का एक्सटेंशन इंडिया में देखा गया। First Carnatic war, Australian war of succession जो हुआ, ऑस्ट्रिया में जो प्रॉब्लम्स हो रही थी उसकी प्रॉब्लम्स इंडिया में रिफ्लेक्ट हुई। और ऐसा ही थर्ड कर्नाटिक वॉर में भी सेवन ईयर ऑफ वॉर जो यूरोप में चल रहा था उसकी वजह से इंडिया में प्रॉब्लम देखी गई फ्रेंच और इंग्लिश के बीच में। और यदि अपन देखें दोनों की दोनों ये जो वॉर्स थे, ये ट्रीटी ऑफ एक्सला चैपले जो यूरोप की ट्रीटी थी वहां पे फाइनलाइज हुई, तो ये वॉर खत्म हो गया इंडिया में। ऐसे ही peace of Paris third Carnatic war को जो यूरोप की ट्रीटी थी खत्म कर दिया। इसके बाद यदि अपन कुछ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन देखते हैं तो बैटल ऑफ Wandiwash 1760 में फॉट हुआ था। इस बैटल से क्या हुआ था, फ्रांस कंप्लीटली वाइप आउट हो गए थे इंडिया से। बस एक पॉकेट इनको रूल करने का मौका मिला था, वो था पुडुचेरी, उसमें भी बहुत सारी रेस्ट्रिक्शन लगा दी गई थी। फर्स्ट में देखें तो बैटल ऑफ अदियार था, डिटेल्स अभी अपन थोड़ा सा कवर करेंगे। और सेकंड यदि अपन कर्नाटिक वॉर पर जाते हैं तो ये इंडिया के अफेयर्स की वजह से हुआ था। यहाँ पर कुछ सक्सेशन बैटल हुए थे जो हैदराबाद में और कर्नाटक में हुए, जिसमें कि फ्रांस बहुत तेजी से French East India Company involve हो गई और उन्हीं बैटल्स को ओवरकम करने के लिए क्या हुआ, आ, यहाँ पे पहले फ्रांस घुसी, फिर British को लगा कि फ्रांस डोमिनेट कर रही है तो इंग्लिश East India Company में बैटल में घुस गई और this led to the second Carnatic war. ये कैसे खत्म हुआ? Battle of Ambur on siege of Arcot, दो मेजर बैटल की वजह से फॉट हुआ। ये चार्ट को आप पूरा का पूरा एज इट इज जरूर ध्यान रखिएगा, इससे यदि कोई टॉपिक में क्वेश्चन आता है तो इनसे आने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं consider following about the first Carnatic war. अपन ने रेफरेंस याद किया हुआ है, कहाँ है? बैटल ऑफ प्लासी 1757, उससे 11 साल पहले, यानी कि ये कब फॉट हुआ? 1746, ये गलत लिखा हुआ है, 1746 से 48। मार्क द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, ठीक है। It was a result of war of Austrian succession in Europe, ये बिल्कुल सही बात है, अभी अपन ने देखा। Battle of Adyar was the most important war in it, ये भी सही है, अभी अपन ने देखा battle of Adyar. It ended with the battle of Wandiwash, ये गलत हो गया भैया, क्योंकि अभी अपन ने बात किया था Wandiwash फाइनल वॉर था, थर्ड कर्नाटिक वॉर के फाइनल कल्मिनेशन था, जिसमें French East India Company totally खत्म हो गई थी। तो this was due to the third Carnatic war. ये जरूर ध्यान रखिएगा, ये बैटल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली पूछा जाता है। कब फॉट हुआ था? 1760 में, जब इस फ्रेंच East India Company का अस्तित्व ही खत्म हो गया इंडिया से। Anwaruddin the Nawab of Carnatic sided with the British, ये स्टेटमेंट भी सही है, अभी अपन नेक्स्ट में डील करेंगे और क्लियरिटी मिल जाएगी इसमें, ठीक है। I think this is in याद, वही टेबल याद रखिएगा, क्वेश्चंस बन जाएंगे इससे।
नेक्स्ट, तो आंसर इसका सी है जो अपन ने देख लिया। नेक्स्ट है फर्स्ट कर्नाटिक वार के बारे में थोड़ा सा अपन डिटेल देख लेते हैं। 740 से 48 के बीच पर फाइट हुआ। यदि अपन देखते हैं अब हुआ क्या था कि जो फ्रेंच का जो गवर्नर था वो कौन थे, वो डुप्लिक्स थे। अब डुप्लिक्स को एक बहुत ही एम्बिशियस गवर्नर माना गया है फ्रेंच के इंडियन कॉलोनियल हिस्ट्री में। अब इन्होंने क्या किया, अपने के लिए मॉरिशियस से नेवल सपोर्ट को मंगाया। नेवल सपोर्ट से मंगाने का क्या था, जिससे फ्रांस East India Company की जो पोजीशन है वो ज़्यादा स्ट्रेंथन हो जाए। और जब ये नेवल सपोर्ट आया तो इन्होंने क्या किया, मद्रास पर जो फोर्ट था, अपन ने बात किया है फोर्ट जॉर्ज, ठीक है, इस पर क्या किया, अटैक कर दिया और इसे कैप्चर कर लिया। अब जैसे ही ये कैप्चर हुआ, क्यों कैप्चर किया, क्योंकि सेवन ईयर वॉर जो था चल रहा चल रहा था, सॉरी ऑस्ट्रिया का सक्सेशन वॉर चल रहा था, और इसी के कारण क्या हुआ, वो कन्फ्लिक्ट को इन्होंने इंडिया में ड्रॉ किया और मद्रास को अटैक कर दिया। अब जैसे ही ये ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन जो हुआ खत्म हुआ, तो एक ट्रीटी साइन हुई और बोला गया भैया जो भी वॉर में गेन्स हुए हैं उसे अंडू कर दो, एक दूसरे शांति से रहते हैं, ऐसा कुछ अरेंजमेंट हुआ और इसी को बोला गया है फर्स्ट बैटल ऑफ कर्नाटक। यदि अपन देखें इसमें हुआ क्या था, British ने, British East India Company ने कर्नाटक के एक जो किंग है आप बोल सकते हो अनवरुद्दीन, उनकी सहायता ली थी, क्योंकि British के पास नेवल फोर्सेस अभी तक नहीं मौजूद थे, बट फ्रेंच ने अपने नेवल फोर्सेस कहाँ से, मॉरिशस से लिए और ये एक डोमिनेटिंग पोजीशन में आ गए। तो इस वजह से British ने क्या किया, इंडियन रूलर की हेल्प ली, कर्नाटक के रूलर अनवरुद्दीन की हेल्प ली और वॉर फॉट करने की कोशिश की। हालांकि जैसे ही ट्रीटी हुई ये सारे के सारे वॉर खत्म हो गए। अब यदि अपन बात करते हैं सेकंड कर्नाटिक वॉर, तो ये अपन ने देखा है कि ये किस लिए हुए थे, ये इंडिया में सक्सेशन प्रॉब्लम्स की वजह से हुआ। अब देखो हुआ क्या, अनवरुद्दीन, अभी अपन ने देखा ये कर्नाटक के रूरल थे, ये कर्नाटक में इंग्लिश को सपोर्ट किए, तो क्या जो फ्रेंच East India Company है उन्हें पसंद आएगा, नहीं आएगा। तो वो क्या चाहेंगे कि भैया कर्नाटक में हमारा रूरल बैठ जाए। और इसी में जब उन्हें मौका मिला, जब बैटल ऑफ सक्सेशन हुआ, जब थ्रोन खाली हुआ, तो यहाँ पर फ्रेंच चाहा कि हम अपने अपने कैंडिडेट्स को बैठा देते हैं। तो हैदराबाद और कर्नाटक दो जगह ऐसा हुआ जहां पर थ्रोन खाली हुआ और फ्रांस ने अपने अपने प्लेयर्स को बैठाना चाहा। तो हैदराबाद में मुजफ्फर जंग को और कर्नाटक में चंदा साहेब को बैठाने की कोशिश की। अब जैसे ही ये सिचुएशन आई तो इंग्लिश ने क्या किया, इंग्लिश ने अपने बंदे को बैठाने की कोशिश की, तो मुजफ्फर जंग की जगह नासिर जंग को हैदराबाद में और चंदा साहब की जगह नवाब अनवरुद्दीन, जो भी अपन ने देखा इंग्लिश को सपोर्ट कर ही रहे थे। लेकिन हुआ ऐसा कि नवाब अनवरुद्दीन की डेथ हो गई, तो डेथ के बाद इंग्लिश ने एक और नया कैंडिडेट चूज किया, वो थे मोहम्मद अली। फाइनली होता ऐसा है कि जहां पर हैदराबाद में फ्रेंच के कैंडिडेट यानी कि मुजफ्फरनगर की जीत होती है, वहीं पर कर्नाटक में मोहम्मद अली यानी कि इंग्लिश की जीत होती है। And this is the background of the story जिसमें सेकेंड कर्नाटक वॉर हुआ। यदि ये नाम आपको ध्यान रखना है तो एक एक्रोनिम मैंने बनाया है, फ्रेंच मंच चॉकलेट्स। फ्रेंच का क्या कैंडिडेट्स है हैदराबाद में? एम यानी कि मुजफ्फर जंग, चॉकलेट्स यानी कि चंदा साहेब। वहीं इंग्लिश निबल्स नट्स, इंग्लिश से एन से क्या आया? नासिर जंग। तो मुजफ्फर और नासिर जंग एक दूसरे के कॉम्पिटिटर्स थे हैदराबाद में। वहीं चंदा साहेब के इंग्लिश ओपोनेंट क्या थे? नवाब अनवरुद्दीन, जो बाद में मोहम्मद अली बन गए क्योंकि अनवरुद्दीन की डेथ हो जाती है। यदि अपन बात करते हैं क्या हुआ, बैटल ऑफ अंबर हुआ। और अब देखिए ये जो बैटल्स हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं बहुत जल्दी से डिटेल दे दूंगा, स्टोरी की तरह सुनिएगा और जल्दी से आगे बढ़िएगा। बहुत कम चांस है कि इससे कोई क्वेश्चन आए, तो मैं जल्दी से बता देता हूँ कि हुआ ऐसा था कि फ्रांस और जो उसके अलाइज थे, यानी कि फ्रांस का जो अभी कौन सपोर्ट कर रहा था, अभी अपन ने देखा चंदा साहेब सपोर्ट कर रहा था और उसके अलावा मुजफ्फर जंग सपोर्ट कर रहे थे। ये तीनों ने मिलके क्या किया, अनवरुद्दीन को मार दिया। अब जैसे ही अनवरुद्दीन की डेथ हुई तो इनके जो ओपोनेंट थे चंदा साहेब, ये कर्नाटक के रूलर बन गए। ठीक है, अब ऐसा ही कुछ करके इन्होंने फ्रांस ने क्या किया, नसीर जंग को भी हैदराबाद का नवाब बना दिया। अब जब सिचुएशन ऐसी टर्न हो गई, इंग्लिश ईस्ट इंडिया, जो East India Company जो थी इंग्लिश की, इंग्लैंड की, उन्होंने देखा कि भैया जो पल्ला जो हो रहा है पूरा का पूरा फ्रांस की तरफ भारी हो जा रहा है। अब इन्होंने अपना दिमाग लगाया, तो यहाँ पर जब दिमाग लगाया तो रॉबर्ट क्लाइव पिक्चर में आए। अब रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया, बड़ी चतुराई से आरकोट पर अटैक कर दिया। आरकोट क्या था, चंदा साहेब का एक आउटर टेरिटरी थी। तो जैसे ही चंदा साहब की टेरिटरी में अटैक किया गया, चंदा साहेब ने उस टेरिटरी को बचाने के लिए अपने आधे से ज़्यादा फोर्सेस को आरकोट की तरफ भेजा और उसी समय आ, दूसरे जितने भी अलाइज थे उनके साथ मिलकर रॉबर्ट क्लाइव ने चंदा साहेब पर अटैक कर दिया। इसी बीच चंदा साहिब की डेथ हो जाती है और ये अपने रूलर को थ्रोन में ला देते हैं। This is the story. मुद्दे की बात क्या एग्जाम के तौर पर याद रखना है कि सबसे पहले बैटल ऑफ अंबर हुआ। इस बैटल ऑफ अंबर में क्या हुआ, फ्रांस ने अपने दोनों कैंडिडेट्स को हैदराबाद में और कर्नाटक में बैठा दिया। कैंडिडेट्स का नाम अपन ऑलरेडी देख चुके हैं। कर्नाटक में कौन आएगा, कर्नाटक में आएगा चंदा साहेब, वहीं पर मुजफ्फर जंग आएंगे हैदराबाद में। इन दोनों को बैठा दिया। इंग्लिश की थोड़ी सी फटी, इस वजह से ये नए लोगों को लाने के लिए क्या किए, डिवाइड एंड रूल पॉलिटिक्स खेले और अपने कैंडिडेट को बैठा दिए। This is the story. मुद्दे की बात क्या है, अपन को ये वाला चार्ट जो अपन ने देखा, ये वाले चार्ट को याद रखना है and that is the most important part of this entire discussion. इसके बाद अपन आते हैं।
हाँ, नेक्स्ट अपन आते हैं, ये एंड ऑफ द वॉर अपन देखें क्या हुआ, फ्रांस इसमें हार जाता है और जो सबसे जो एम्बिशियस गवर्नर थे डुप्लेक्स, उनको वापस बुला लिया जाता है और उनके जगह कौन आते हैं, गॉडहायो, ये आते हैं। ये नए फ्रेंच के गवर्नर बनते हैं जो बहुत ही पैसिफिस्ट बंदे थे, ये पीस चाहते थे और इसी वजह से आप देखोगे यहाँ से फ्रेंच East India Company का पतन शुरू हो जाता है। तो नेक्स्ट अपन बात करते हैं which peace treaty mark the end of the second Carnatic war. तो ये है ट्रीटी ऑफ पॉन्डिचेरी, ठीक है। अब क्या हुआ था इस ट्रीटी में, सिंपल सी बात करें तो जैसा मैंने आपको बताया गॉडो रिप्लेस करते हैं, ये आके ट्रीटी साइन करते हैं और इस ट्रीटी के तहत क्या हुआ, दोनों कंपनी अपने पीस टर्म्स में आ गए कि हम एक दूसरे में इंटरनल अफेयर्स में मैटर में इंटरफेयर नहीं करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा पैसिफिस्ट रहेंगे, एक दूसरे के मैटर्स को लिमिटेड करेंगे, अपनी बाउंड्रीज जो वॉर के पहले थी उसे रिस्पेक्ट करेंगे, इंडियन रूलर्स के इंटरनल मैटर्स में अफेयर नहीं करेंगे। इसे पंचायत वाली बातें हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट अपन आते हैं, during the second Carnatic war British initially supported which candidate for the Nizam of Hyderabad. ये ऐसे क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं तो अपन ने ऑलरेडी देख लिया है किसे सपोर्ट किया है, ट्रिक मैंने आपको बताई है, तो ये है नासिर जंग को सपोर्ट किया है। और फ्रेंच ने किसे सपोर्ट किया था इसके बदले, मुजफ्फर जंग। डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं तो जरूर ध्यान रखिएगा, एग्जाम में जंग जंग में कंफ्यूजन हो जाता है, सिमिलर लास्ट नेम है। तो नेक्स्ट अपन आते हैं थर्ड कर्नाटिक वॉर। अब देखो थर्ड कर्नाटिक वॉर 1757 पर हुआ, 1756 से स्टार्ट हुआ, लेकिन यहाँ पर battle of Plassey already fought हो गया था। यानी कि इंग्लिश East India Company को बंगाल जैसा एक सबसे रिसोर्सफुल स्टेट था इनके पल्ले में आ चुका था। यानी कि जहां एक तरफ फ्रेंच के जो मेजर पावर थे वो डिक्लाइन हो रहे थे क्योंकि इनके जो डुप्लेक्स थे जो सबसे ज़्यादा एम्बिशियस गवर्नर थे उन्हें वापस बुला लिया गया था, वहीं East India Company all time high power पे थी, फाइनेंशियली स्ट्रांग थी, पुराने वॉर जीती थी तो उसमें भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग पोजीशन पे थी। अब लेकिन ये वॉर क्यों हुआ, ऑलरेडी अपन देख चुके हैं, सेवन ईयर वॉर जो यूरोप में हुआ उसी का यहाँ पर एक्सटेंशन हुआ जिसकी वजह से ये वॉर पर चले गए। अब ऐसा हुआ कि यहाँ पर फ्रांस ने काउंट डे लैली नए गवर्नर को भेजा 1758 में। अब इस गवर्नर ने क्या किया, वापस से अटैक करने की कोशिश करी और जब इन्होंने East India Company के मेजर पोर्ट्स पर अटैक किया तो क्या हुआ, इन्हें बहुत गंदी तरीके से हार झेलने को मिली। और यही जो हार है जो अपन ने देखा था बैटल ऑफ Wandiwash, यहाँ पर बैटल ऑफ Wandiwash में 1760 में ये बहुत बुरी तरीके से हार गए। British जनरल का नाम ध्यान रखिएगा, आयर कूट। तो जो फाइट हुआ बैटल आयर कूट के साथ।
हाँ, फ्रेंच के गवर्नर के साथ जो हुआ, जिसमें फ्रेंच कंप्लीटली बहुत बुरी तरीके से हार गई और यहाँ से फ्रेंच पूरी तरीके से इंडिया में ख़त्म हो गया, एक्सेप्ट एक जगह जिसको अपन बोलते हैं पुडुचेरी। और यहाँ पर भी ब्रिटेन ने बहुत सारी कंडीशंस लगा दी कि पुडुचेरी को कभी भी फोर्टिफाई नहीं कर सकते, आपको जो कुछ भी काम करनी है जो हमारे इंटरेस्ट को थ्रेटन करेंगे आपको British की परमिशन लेनी पड़ेगी तभी किया जाएगा। यानी कि इस वॉर के बाद क्या हुआ, सारे के सारे यूरोपियन पावर्स खत्म हो चुके थे इंडिया से, except one and that was English. केवल और केवल इस battle of Wandiwash that was in 1760, इसके बाद सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश ही एकमात्र ऐसे पावर बचे थे जो अब इंडिया में रूल करेंगे। तो जो अपन ने सारे के सारे पांच यूरोपियन पावर्स देखे, पोर्चुगीज से लास्ट में फ्रेंच, सारे के सारे आए और ख़त्म हो गए, इंग्लिश ही बचे रहा। अगले वीडियो में अपन इन डेप्थ समझेंगे कैसे इंग्लिश फाइनली इंडिया में सेटल करते हैं और कैसे एक्सपैंड करते हैं। तो यदि अपन देखें, this is a quick revision जो अपन ऑलरेडी बात कर चुके हैं, इस चार्ट को ज़रूर ध्यान रखिएगा एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। So that's all for this video, thank you.